Welcome back to my channel ShristyAyush में आपका फिर से एक बार स्वागत है और मैं सबसे पहले अपने फेस पे सीरम लगा चुकी हूँ और उसके बाद मैंने एक कंसीलर उठाया और कंसीलर उठाकर मैंने सबसे पहले कंसीलर जो उठाया है वो मैंने केवल वाइट शेड का उठाया है और वाइट शेड का उठा करके मैंने अपनी आंखों पे केवल लगाया, क्रीज लाइन पे लगाया है। और इसका रीज़न ये है लगाने का कि थोड़ा सा मेरी जो आई शेडो कलर है वो थोड़ा सा उभर के है। और उसके बाद मैंने पिंक शेड उठाया आई शेडो पैलेट से, पिंक शेड उठाया और एक क्रीज देने की कोशिश कर रही हूँ। देखिए आप ध्यान से देखिए, उसी पिंक शेड को हम ब्लेंड कर रहे हैं अच्छे से और एक क्रीज लाइन देने की कोशिश कर रहे हैं। और वही पिंक शेड दूसरी तरफ भी मैं अपनी दूसरी आंखों पे भी देने की बार बार कोशिश कर रही हूँ। आप ध्यान से देखिएगा, ये देखिए एक क्रीज लाइन देने की कोशिश कर रहे हैं। और मैंने थोड़ा सा एक थोड़ा सा इससे डार्कर शेड, अब मैं एक ब्राउन शेड होता है डार्कर शेड, इससे दो टोन ऊपर थोड़ा सा डार्कर शेड मतलब फिर से लगाया मैंने, और जिससे मेरी क्रीज लाइन जो हो एकदम कायदे से डिफाइन हो, मतलब दिखे कि क्रीज लाइन मैंने दी है, इस वजह से मैंने थोड़ा डार्क और किया अपनी आंखों को। और देखिएगा सिंपली दो ही कलर अभी मैंने उठाया है और मैं तीसरे कलर में अपनी आई शेडो आसानी से डन कर दूंगी। और ये देखिए मैंने मेरा तीसरा कलर ब्लू है और ब्लू मैंने इसलिए चुना था क्योंकि मेरा स्काई ब्लू कलर का ड्रेस था और मैंने केवल उसको ब्रश से ना उठा करके मैंने हाथ से ही डाला ब्लू कलर आंखों पे और बस हाथ से ही ब्लेंड कर दिया। और आप देखिएगा सिंपल तरीके से मेरा आई शेडो लुक कंप्लीट हो रहा है। और देखिए बस मेरा फाइनली कंप्लीट हो चुका है और मैं पिंक शेड उठा करके एक बार फिर से अपनी क्रीज लाइन को डिफाइन करने की कोशिश कर रही हूँ बस। और मेरा फाइनली डन हो चुका है आईज। और गाइस मेरी थ्रेडिंग नहीं बनी हुई है, इस वजह से हो सकता है क्लीन लुक ना आए। और मैंने हाईलाइट आईब्रो हाईलाइट करने के लिए मैंने सिल्वर कलर का यूज़ किया है। और क्या मैं बोलूँ, लाइनर लाइनर में मैंने पेन लाइनर का यूज़ किया है, थर्टी सिक्स एच सिंपल सा लाइनर है, पेन लाइनर का यूज़ किया। मैंने बहुत ज़्यादा विंग क्रिएट नहीं किया है, मुझे लगा कि मैं साधारण सा मेकअप लुक दे, देना चाहती हूँ, मतलब ऐसा ये मेकअप लुक मैं क्रिएट कर रही हूँ जो आप साधारण अपने घर में यूज़ कर सकते हो। मुझे ऐसा लग रहा है मैं ज़्यादा फेस पे कंसीलर उंसीलर इसलिए नहीं लगाऊंगी क्योंकि आप देखिएगा मैं सिंपल तरीके से फाउंडेशन उठाऊंगी और सीधा उसी पे मेकअप डन कर दूंगी। और मैंने अभी देखिए मैं बात को क्रॉस करके मैं एब्रो इस समय सेट कर रही हूँ क्योंकि मेरी एब्रो बनी नहीं थी तो मैंने थोड़ा सा सेट करने की कोशिश किया और उसके बाद पुली ब्रश से मर्ज कर दिया इसको कायदे से। और यही देखिए बस ये जो नाइन टू फाइव फाउंडेशन है बस इसमें फाइनली मैं इसको कंप्लीट कर दूंगी। इसी पे देखिएगा आपको मेरा फेस लुक पूरा कंप्लीट हो जाएगा और मैं फुल मतलब जो भी कवरेज देना होगा मैं बस इसी पे पूरा कवरेज दूंगी। और मैंने बस ब्यूटी ब्लेंडर को गीला करके, मैं बार बार बता रही हूँ आपको, गीला किया है मेरी ब्यूटी ब्लेंडर और बस इसी में हम इसी फाउंडेशन को बहुत हल्के हाथ से ब्लेंड करने की कोशिश कर रहे हैं और रगड़ नहीं रहे हैं, बस टैप टैप करके मैं ब्लेंड करने की कोशिश कर रही हूँ।
और आप देखिएगा, बस मैं केवल फाउंडेशन का यूज़ करूँ, क्योंकि मैंने आज केवल फाउंडेशन का यूज़ इसलिए किया क्योंकि मैं पार्लर चलाती हूँ, मैं अनुभव करती हूँ कि ज़्यादातर औरतें या महिलाएँ जो आती हैं वो केवल फाउंडेशन लेके चली जाती हैं और उन, वो उसी में सारा काम कर लेती हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी आज केवल फाउंडेशन पे ही अपना सारा मेकअप डन करे। और ये देखिए मैं केवल ब्लेंड करी, बस ब्लेंडिंग मैं अच्छी कर रही हूँ। और आप ये मत सोचिएगा कि मैंने गले वले में नहीं लगाया है, मैंने बाद में लगाया था ऑफ कैमरे पे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी होती चली आ रही है। और ये मैं उठाई हूँ nine to five loose powder Lakme का ही है और फाइनली उससे मैंने लॉक कर दिया अपना फेस को। मैंने ब्लशर का भी यूज़ बहुत कम इसलिए किया क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैं एक नॉर्मल सा मेकअप लुक क्रिएट कर रही हूँ जो मतलब हम बहुत हाईलाइटेड ना हो, बस सिंपल सा अच्छा लगने लगे और बहुत दिखे भी ना कि मेकअप है मेकअप है मेकअप है। तो बस मैंने ब्लशर और मैं सिल्वर और गोल्डन हाईलाइटर देने की कोशिश नोज़ पे और चिक बोन पे, यहाँ सब मैं हाईलाइटर दी। और देखिएगा सिंपल तरीके से मैं हाईलाइटिंग कर रही हूँ अपने फेस पे। ये देखिए सिंपल तरीके से हाईलाइटिंग कर रही हूँ। और हाईलाइटिंग के बाद देखिए थोड़ी ग्लोइंग ग्लोइंग सा फेस दिखने लगा। ये ऐसा लुक क्रिएट करवा रही मतलब करने की कोशिश कर रही हूँ जो आप आसानी से घर पे करना चाहोगे तो कर लोगे। और ये देखिए मैंने अपनी आँख को बहुत डार्क काजल नहीं लगाने की कोशिश किया, मैंने बस सिंपल सा काजल लगाया और उसको मर्ज कर दे रही हूँ। ये नहीं कि मतलब काजल लगाए तो लगाए, नहीं, उसको एक एब्रो पेंसिल द्वारा मैं मर्ज कर दी। और फिर फाइनली मैं आ गई लिप पे और मैं लिप लाइनर का यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा <laughs> मेरे लिप पे भी चोट लगी थी, सारी प्रॉब्लम आज ही के दिन है मेरे साथ। लिप पे भी चोट लगी थी और मैंने एक हल्का सा सिंपल सा सेप देने की कोशिश किया है। और लिप हमें ऐसा हमें ऐसा पर्सनल भी लगता है और ये है आपको लिपस्टिक को बहुत फिनिशिंग से लगाना चाहिए क्योंकि हमारा बहुत ज़्यादा मेकअप लिपस्टिक पे मतलब मेरा फिफ्टी परसेंट मेकअप लिपस्टिक पे ही मतलब डन होता है क्योंकि लिपस्टिक का सेट अगर मतलब सेप खराब हो गया तो आपका पूरा मेकअप खराब हो जाएगा, इसलिए लिपस्टिक हमेशा आराम से लगाइए और एकदम क्लीन लुक से लगाइए। और फाइनली गाइस ये मेकअप <laughs> मैं आपको भूल बताना भूल गई थी। आ, मतलब मैं मस्कारा लगाना भूल गई थी सॉरी और मुझे बोलने में दिक्कत हो रही है क्योंकि मेरा फ़र्स्ट वीडियो है वॉइस पे है और धीरे धीरे मेरी भी प्रैक्टिस हो जाएगी तो मैं भी एक्सपर्ट की तरह बोलने लगूँगी। अगर कोई गलती हो रही हो तो सॉरी गाइस और फाइनली मेरा ये लुक क्रिएट होके आया है। अगर अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.